rajasthancricketassociation में एक बार फिर संकट के बादल मंडराने लगे हैं और ये संकट के बादल हैं rajasthancricketassociation के अध्यक्ष vaibhavgehlot के लिए, क्योंकि राजस्थान में जैसे ही सत्ता बदलती है तो उसी के साथ rajasthancricketassociation की जो सत्ता है उस पर कहीं ना कहीं खतरा मंडराने लगता है। और ये इतिहास रहा है कि जब जब सत्ता परिवर्तन राजस्थान के अंदर हुआ है तो rajasthancricketassociation में भी उसका असर देखने को मिला है और उसकी बानगी एक बार फिर से देखने को मिल रही है। दरअसल पिछले कुछ सालों से जब कांग्रेस सत्ता में राजस्थान में 2018 में आई तो उसके बाद मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पुत्र vaibhavgehlot rajasthancricketassociation के अध्यक्ष बने। तीन साल अध्यक्ष रहने के बाद एक बार फिर उन्होंने चुनाव लड़ा और फिर से एक बार अध्यक्ष मनोनीत किए गए। लेकिन हाल ही में राजस्थान में जब विधानसभा चुनाव हुए और जब भाजपा सत्ता में आई तो तय माना जा रहा था कि क्रिकेट एसोसिएशन में भी कहीं ना कहीं उलटफेर हो सकता है और इसकी जो कवायद है वो शुरू हो चुकी है। देखिए, अब एंट्री हुई है चूरू से राजेंद्र राठौड़ के बेटे पराक्रम की। पराक्रम ने हाल ही में चूरू जो डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन है वहां से चुनाव लड़ा है और वहां पे वो नॉमिनेट हुए हैं। और जब वो नॉमिनेट हुए तो एक rajasthancricketassociation का एक बयान आया और चूरू में हुए इस चुनाव को उन्होंने अवैध बताया। rajasthancricketassociation की ओर से जारी किए गए एक बयान के मुताबिक कहा गया कि चूरू जिला क्रिकेट एसोसिएशन में जब चुनाव हुए तो वहां कोई पर्यवेक्षक rca की ओर से नियुक्त नहीं किया गया। तो ऐसे में अब जो ये चुनाव है वो वैध नहीं है, जबकि इसके विपरीत rajasthancricketassociation के ही जो कुछ पदाधिकारी हैं वो इस चुनाव को वैध मान रहे हैं। उपाध्यक्ष जो है शक्ति सिंह rca के, उन्होंने भी अपना एक बयान जारी किया है। सबसे पहले आपको सुनाते हैं जो parakramrathore है, जब वो इलेक्टेड हुए जिला क्रिकेट एसोसिएशन थे, उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए।
जिस तरह से आप कह रहे हैं कि टेन्योर खत्म हो रहा है, मेरे को बहुत ज़्यादा इसकी जानकारी नहीं है कि एक्चुअल कब टेन्योर खत्म हो रहा है, लेकिन आज मेरे को ये लगता है कि जिस तरह का अभी कह रहे हैं आगाज होने वाला है चुनाव का, आचार संहिता लगने वाली है, उस बीच rca के चुनाव कितने मुलाजमी है कि होना, ये मेरे को इसका इतना पूरी समझ नहीं है कि आचार संहिता के अंदर चुनाव हो सकते हैं, नहीं हो सकते। rca चुनाव का भी एक प्रोटोकॉल है, उसमें भी आपको इसको नोटिफाई करना पड़ता है, फिर नॉमिनेशन है, समय लगता है। तो ये एक बार देखने की बात है और ये फैसला जिनको चुनाव करवाना है, जिनके ऊपर चुनाव की जिम्मेवारी है, उनको करना। अगर मेरे को चुनाव लड़ने का मौका मिलता है तो वो सब लोग जो मेरे साथ हैं और जो हमारा कोरम बनता है, मिल बैठ के फैसला करेंगे कि किस पद के लिए कौन चुनाव लड़ता है। मैं आज कोई भी ये बात मेरे को लगता है कि ये बड़ी प्रीमेच्योर होगी कि किस पद के लिए मैं चुनाव लड़ूंगा, मेरे को ये नहीं पता मैं लड़ूंगा या नहीं लड़ूंगा, वो सब मौके के ऊपर फैसला होगा। थे vaibhavgehlot जी, वो rca के अध्यक्ष थे, बहुत कुछ किया जा सकता था। मैं ये नहीं कहता उन्होंने प्रयास नहीं किए, उन्होंने किए होंगे, लेकिन जो रिजल्ट है वो मन मुताबिक, उम्मीद मुताबिक नहीं है। और अब अगर नए कोई चुनाव होते हैं rca के और जो भी उनके अध्यक्ष बनते हैं, उनसे मैं चूरू जिला संघ क्रिकेट संघ का अध्यक्ष होने के नाते उम्मीद करता हूं कि जो खामियां, जो कमियां रह गई हैं, उनको वो दूर करेंगे।
तो आपने सुना कि जो parakramrathore है, उन्होंने बताया है कि चुनाव पूरे वैध तरीके से हुए हैं और वो बिल्कुल एलिजिबल है। पूरी जो निर्देशानुसार थे उसके अनुसार जिला क्रिकेट एसोसिएशन के चुनाव संपन्न हुए हैं। लेकिन इसी बीच जो है अब rajasthancricketassociation के जो कुछ पदाधिकारी हैं वो भी parakramrathore के इस चुनाव को लेकर उनके फेवर में नजर आ रहे हैं। हालांकि माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं जब कांग्रेस के समय जब पदाधिकारी नियुक्त हुए थे rajasthancricketassociation में, तो वो कांग्रेस खेमे के माने जा रहे थे, लेकिन अब जो बयानबाजियां हो रही हैं उसके बाद जो उपाध्यक्ष हैं rajasthancricketassociation के शक्ति, शक्ति सिंह, उनका एक बयान सामने आया है और आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ उन्होंने अपने इस बयान के अंदर कहा है।
rca ने सर ऑब्जर्वर नियुक्त किया या नहीं किया, ये बात एक अलग है, ये एक चर्चा एक अलग होगी। मेरे पास में जिला क्रिकेट संघ चूरू के सेक्रेटरी सुशील जी शर्मा साहब का फ़ोन आया था, तो उन्होंने कहा कि शक्ति बना, सेक्रेटरी साहब कॉल नहीं उठा रहे हैं, तीन चार दिन से मैं कॉल कर रहा हूँ, तो यहाँ पे हमारा ऑब्जर्वर भेजना है। मैंने से उन्होंने रिक्वेस्ट करी थी। मैं वाइस प्रेसिडेंट होने के नाते मैं अपना खुद का दायित्व समझता हूँ कि किसी भी जिला संघ के अंदर कोई भी फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए, सारे जिला क्रिकेट संघ बिल्कुल साफ सुथरे होने चाहिए। अगर किसी जिला क्रिकेट संघ जो सही है, अगर उसको मदद चाहिए तो rajasthancricketassociation अपनी सहमति उसमें दर्ज कराता है और उसके साथ में खड़ा रहता है।
रही बात, अगर कोई ये कहते हैं कि ऑब्जर्वर वहाँ पे नहीं अपॉइंट किया गया, क्या किया गया, ये अलग चर्चा है, ये अलग विषय है। पहले भी कई चीज़ें जिला क्रिकेट संघों ने कोविड के बाद में कई चुनाव ऐसे हुए हैं, वहाँ पे तो दोनों ऑब्जर्वर नहीं गए हुए हैं।
हम्म।
स्पोर्ट्स काउंसिल का भी कोई नहीं गया था और rca का भी कोई नहीं गया था, तो उससे वो इनवैलिड वो नहीं हो जाते हैं। ठीक है, वो एक चर्चा, वो चीज़ें एक संवैधानिक क्या चीज़ें होती है उसका एक अलग अपन जो करेंगे चर्चा उस पर। बाकी जो जिला क्रिकेट संघ फेयर हैं उनके अंदर अगर rca कभी भी ऑब्जर्वर rca से मांगते हैं तो सबकी एक जिम्मेदारी होती है, सामूहिक जिम्मेदारी है ये, और किसी एक आदमी के व्यक्तिगत कुछ चीज़ों से कारणों से ये नहीं रोका जाना चाहिए।
तो आपने सुना कि जो उपाध्यक्ष हैं rca के, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जो चूरू जिला क्रिकेट एसोसिएशन में चुनाव हुए वो पूरी तरीके से वैध थे। उन्होंने हवाला दिया कि जब कोविड काल था तब भी कुछ जिला क्रिकेट एसोसिएशन के चुनाव करवाए गए थे और वहां पर्यवेक्षक नियुक्त नहीं थे, बावजूद उसके rca ने उन्हें मान्यता दी। तो ऐसे में अब कहीं ना कहीं जो दो फाड़ है, जो मौजूदा पदाधिकारियों की जो पदाधिकारी हैं rca के अंदर, वो कहीं अलग-अलग गुट में बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इससे पहले हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि जो मौजूदा चिकित्सा मंत्री हैं खींवसर, इनके पुत्र हैं धनंजय खींवसर, उन्होंने भी नागौर जिला क्रिकेट एसोसिएशन से एंट्री मारी थी राजस्थान की क्रिकेट में। वहां से उन्होंने चुनाव लड़ा अध्यक्ष पद का और उन्होंने vaibhavgehlot के सामने भी ताल ठोकी थी। तो ऐसे में अब BJP के दो बड़े नेता और जो कद्दावर नेता है उनके बेटे rca के अंदर अपनी पैठ जमाने की कहीं ना कहीं कोशिश करते हुए नजर आएंगे। अब देखने वाली बात यह होगी कि राजेंद्र राठौड़ के बेटे पराक्रम या फिर जो खींवसर है चिकित्सा मंत्री, उनके बेटे जो धनंजय है, उन दोनों में से जो सत्ता है rca की वो किसके हाथ में आती है। हालांकि चुनाव होने में अभी समय है, लेकिन अब ये तय माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं vaibhavgehlot के लिए जो संकट के बादल है वो अब उनके लिए परेशानी खड़ी कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतने ही। आप बने रहिए the nagari news के साथ। मैं हूं आदित्य।